दोस्तों, आज मैं Pyarelal Chugh राजनीतिक जागरूक मंच से आपके सामने दूसरा एपिसोड पेश करूंगा। पिछले एपिसोड में मैंने आपसे ये कहा था कि भ्रष्टाचार कैसे ख़त्म हो सकता है और उसके लिए मैंने ये बताया था कि पॉलिटिकल फंडिंग का सिस्टम जब तक समाप्त नहीं होगा, भ्रष्टाचार को ख़त्म करना मुश्किल है। आज यदि आप उसकी डिटेल सुनना चाहते हैं तो मेरे पिछले एपिसोड को सुन सकते हैं। आज मैं आपके सामने ये बताना चाहूँगा कि हमारे नेता कैसे हों। दोस्तों, यदि आपने ध्यान से कभी भी हमारे पुराने नेताओं को देखा हो, जैसा कि आप जानते हैं लाल बहादुर शास्त्री जी हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, गुलजारी लाल नंदा जी थे, हमारे राष्ट्रपति अब्दुल कलाम जी थे। आप यदि गहराई से सोचें, ये सारे के सारे नेता निस्वार्थ थे। शायद आपको पता होगा कि इवन लाल बहादुर शास्त्री जी का जब अंतकाल हुआ, देहांत हुआ, तो उस समय वो पंजाब नेशनल बैंक के एक कर्जदार थे, क्योंकि उनके पास एक गाड़ी जो थी उन्होंने खरीदी थी, उसका कर्जा अभी बाकी था। उनके पास तो यहाँ तक है कि जब एक दफ़ा वो कश्मीर गए तो पंडित जी ने उनको एक कोट दिया था और वो कोट पहन के ही वो गए थे, क्योंकि उनके पास गर्म कपड़े भी नहीं थे। तो आप सोच सकते हैं कि हमारे नेता कितने निस्वार्थ थे। उनके पास कोई धन संपत्ति जमा नहीं हुई और उसके बावजूद आज हम उन नेताओं को नमन करते हैं। अब्दुल कलाम जी के बारे में आता है कि उन्होंने अपने गांव के या रिश्तेदारों को जितनी दफ़ा भी राष्ट्रपति भवन में इनवाइट किया तो उन्होंने उनके खर्चे खुद अपने से सहन किए। उनके बारे में ये भी सुनता हूँ कि जब उन्होंने इफ्तार पार्टी देने के बजाय उस दिन अपना एक चेक उन गरीब बच्चों के लिए, उन अनाथ बच्चों के लिए दिया, बजाय इसके कि एक कोई शानदार पार्टी वो राष्ट्रपति भवन में करते।
तो दोस्तों, जब तक हमारे नेताओं की ऐसी भावना नहीं होगी तो मैं समझता हूँ कि इस देश का कल्याण आसानी से नहीं हो सकता। आज हमारे जितने भी नेता हैं, मेरे ख्याल शायद ही कोई नेता होगा जिसके पास करोड़ों की धन संपत्ति नहीं होगी। आखिर क्यों वो ऐसा इतना पैसा इकट्ठा करना चाहते हैं? क्यों उनके मन में लालच है? वो क्यों नहीं चाहते कि हम देश को एक अच्छा शासन दें, देश के प्रति हम कुछ सेवा करें, ताकि क्योंकि नाम तो तभी आपका उजागर होगा, नाम तो आपका तभी लिखा जाएगा यदि आपने वास्तव में देश के लिए कुछ किया है। नहीं तो चाहे आपकी पार्टी के लोग आपको भले ही नमन करते रहते हों, भले ही आपके गुणगान गाते हों, परंतु वास्तव में पब्लिक के अंदर आपकी वो इमेज नहीं बन सकती। मैं सभी नेताओं से ये चाहूँगा कि अपनी स्वार्थ भावना को छोड़कर वो देश हित के लिए काम करें, पब्लिक के लिए काम करें, उन गरीब लोगों के लिए काम करें जिनको बेचारों को पीने का पानी नहीं मिलता है। यदि इस भावना से ये नेता लोग काम करेंगे तो मेरे को ये पक्का विश्वास है कि देश भी उन्नति होगी, लोगों की भलाई भी होगी। जरा विचार करें, आखिर ये मनुष्य तन हमें मिला किस लिए है? एक दिन हम सबने चले जाना है, तो क्यों ना हम ऐसा काम करें जिससे इस देश का भी भला हो, समाज का भी भला हो और हमारा कीर्तिमान भी स्थापित हो। तो इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि हमारे ऐसे देशवासी, ऐसे नेता हों जो इस देश का भला करने वाले हों, ना कि ऐसे नेता जो स्वार्थ से भरे हों, जो सिर्फ यही चाहते हों कि हमारे परिवार के लोग या हमारे आसपास के रिश्तेदार के लोग ही आगे आएं और उन्हीं का भला सोचते रहें। बल्कि मैं तो उन सभी नेताओं से अपील करूँगा कि आप इतनी ही धन संपत्ति रखिए जितनी आपको इस समय जरूरत है, ना कि उस धन संपत्ति को आप जोड़ते रहें और बाद में उस धन संपत्ति का कुछ भी ऐसा ना हो। आजकल ये अक्सर बहुत दफा मैंने कई जगह सुना है कि जी मोदी जी ने ये कहा था कि पंद्रह लाख रुपए हर एक के खाते में आएँगे, परंतु दोस्तों यदि वास्तव में देखो, देखा जाए तो मोदी जी ने जो ये कहा था कि बाहर इतना काला धन है कि यदि सारा काला धन यहाँ आ जाए तो सबके खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए आ सकते हैं। उन्होंने ये कभी नहीं कहा कि मैं सबके खाते में पंद्रह लाख डालूँगा। मेरे कहने का मतलब क्यों है? अब आप कहेंगे ये हुआ नहीं, क्यों नहीं हुआ? कभी आपने गहराई से विचार किया?
इसका कारण एक ही है, आप सभी लोग जानते हैं कि भाई काला धन जो है वो ज्यादातर है किनका? हमारे नेताओं का ही काला धन है, चाहे वो किसी भी पार्टी के हों। तो इस चीज को वो कभी भी एग्जीक्यूट नहीं होने देंगे कि काला धन भारत में आए। तो इसलिए ये एक मजबूरी है। तो अब एक ही कारण हो सकता है कि नेताओं के अंदर कुछ ऐसी भावना पैदा हो जाए, कुछ ऐसे उनके संकल्प हो जाएं कि नहीं हमें देश के लिए कुछ करना है, तो वो अपने आप उस धन को यहाँ भारत में जाकर भारत के लिए कुछ करें। दोस्तों, मैं आपसे बड़ी गहराई से सोचता हूं, यदि आप कभी भी विचार करें, एक तो ये है कि वो पैसा किसका है? भारत का, चाहे भले ही भारत के नेताओं ने उसे बाहर के बैंकों में रख रखा हो। और वो बाहर के बैंक क्या करते हैं, हमारी गवर्नमेंट को वो पैसा उधार देते हैं और उस पे इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। आप गहराई से कभी विचार करें कि हमारा ही पैसा, यानी हमारा ही जूता और हमारा ही सर, हमारा पैसा एक हमें ही इंटरेस्ट पे देते हैं। तो इसलिए यदि ये हमारे नेता एक ये विचार कर लें, एक दृढ़ संकल्प कर लें कि भाई इस पैसा का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ये भी बहुत दफा आपने देखा होगा कि बाहर जितना भी पैसा होता है, आधे से ज्यादा पैसे का कोई क्लेमेंट ही नहीं होता, कुछ मर गया किसी को पता नहीं है। जैसे कि हिंदुस्तान के बड़े सारे बैंकों में जो आरबीआई के डेटा है कि कई हजारों करोड़ रुपया ऐसा है जो अनक्लेम्ड है, इनऑपरेटिव अकाउंट्स में पड़ा है। क्यों? उन्होंने अपने बाल बच्चों को नहीं बताया। तो कम से कम वो पैसा हिंदुस्तान में तो है, हिंदुस्तान की तरक्की के लिए उसका प्रयोग तो किया जा सकता है। परंतु जो पैसा बाहर के बैंकों में, स्विस बैंक में जमा है और यदि उसका कोई भी क्लेमेंट नहीं होगा तो वो पैसा क्या गया, हमारे लिए बेकार गया और वो बाहर के देश में ही रह गया और उस पैसे का कोई उपयोग नहीं हुआ और वो पैसा एक किस्म से कागज के समान बाहर पड़ा है। तो इसलिए हमें एक ऐसी जागरूकता पैदा करनी होगी, चाहे वो समाज में हो, चाहे हमारे नेताओं में हो, और हमें उनसे प्रार्थना करनी होगी कि वो कुछ ऐसा करें, अपने स्वार्थ भावनाओं को खत्म करके एक निस्वार्थ भाव से ऐसा सोचें कि देश का कुछ भला हो और उस देश की भलाई के कारण ही वो अपने आप ही उस पैसे को इंडिया में लाएं जिससे ये समस्या का समाधान हो, ताकि उस गरीब आदमी को जिसको पानी पीने को नहीं मिलता है उसको पानी पीने को मिल सके। मैं कई दफा न्यूज़ चैनलों में देखता हूं, ऐसे ऐसे गांव होते हैं जहाँ जिनको अपना स्कूल में जाने के लिए नदियों को पार करके जाना पड़ता है। तो क्या ये अच्छी बात है क्या? क्या हम एक छोटा सा उसके ऊपर गवर्नमेंट एक पुल भी नहीं बनवा सकती ताकि उन बच्चों की सुविधाओं के लिए? तो मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है कि इस संदेश को दूर दूर तक फैलाएँ ताकि जिन गांवों में ये समस्या है उन गांवों को आइडेंटिफाई किया जाए और वहां पे ये बहुत कम अमाउंट से, बहुत कम बजट से ऐसी समस्याओं का समाधान हो सकता है। तो हमें ये चाहिए कि हम अपने नेताओं, जो हमारे एग्जिस्टिंग नेता हैं, उनके अंदर भी एक ऐसी भावना पैदा करें कि वो निस्वार्थ होकर देश सेवा करें और हमें ऐसे नेताओं को आगे लाना होगा जिनके अंदर निस्वार्थ भावना हो। अब इतना ही कह के मैं आप सबसे प्रार्थना करूंगा कि आप इसको, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फैलाएं, इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और सभी लोगों के अंदर एक ऐसी भावना पैदा हो कि जिससे एक अच्छा समाज बने। क्योंकि अच्छा समाज बनना मुश्किल नहीं है, ये हमने सोच रखा है। अच्छा समाज बनने के लिए हमें पेड़ों को नहीं बदलना है, हमें आसमान को नहीं बदलना है, हमें धरती को नहीं बदलना है, हमें मानव के मन को बदलना है। यदि हम ऐसा कर पाएंगे तो मेरा ये पक्का विश्वास है कि जैसा हम चाहते हैं कि राम राज्य हो तो पक्का राम राज्य होगा। और यदि हम इसकी तरफ ध्यान ना देकर अपने ही बातों में बस अपनी जिंदगी गुजार देंगे कि चलो हम तो ठीक हैं, तो ये कभी नहीं होगा। इसलिए मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि एक ऐसा वातावरण क्रिएट किया जाए कि हमारे नेताओं के अंदर भी निस्वार्थ भावना पैदा हो और आने वाले नेता भी निस्वार्थ भाव से आए। अब इतना ही कह के मैं इसको समाप्त करूंगा और यदि ये मेरा वीडियो पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मैं अगली दफ़ा इस टॉपिक पे बोलूँगा कि वास्तव में प्रजातंत्र क्या है। आज हम वास्तव में प्रजातंत्र में जी रहे जी रहे हैं या नाम के लिए प्रजातंत्र है। मैं अगली दफ़ा इसका विश्लेषण करूंगा। धन्यवाद।